Hello everyone, welcome to your channel with me namrata और मेक इट सिंपल। तो इस वीडियो में हम tumor suppressor gene को सिंप्लीफाई करेंगे cancerbiology का, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन ऑलरेडी देख लिया है, ऑन्कोजीन को ऑलरेडी देख लिया है और ये हमारा अब tumor suppressor gene पे सिंप्लीफिकेशन है। आई होप आपने हमारे पुराने वीडियोस को भी देखा होगा। अगर cancerbiology को अच्छे से समझना है तो मेक श्योर करें कि सीरीज़ वाइज चलें, जैसा वीडियो सीरीज़ में है वैसे आप उसको कवर करते जाएँ तो टॉपिक कवर होता जाएगा। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या चैनल पे प्लेलिस्ट में सब कुछ ऑर्गेनाइज वे में आपको मिल जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। ओके, तो फिर चलिए सिंप्लीफिकेशन स्टार्ट करते हैं tumor suppressor gene का। तो जैसे कि नाम से पता चल रहा है tumor suppressor gene, मतलब कि एक में जहां ट्यूमर को सप्रेस करने वाला जीन, ट्यूमर को ना बढ़ने देने वाला जीन, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट जीन है। इसे गार्जियन ऑफ जीन बोला जाता है क्योंकि ये बहुत बड़े-बड़े डिसीजन लेते हैं। ठीक है, सेल प्रोलिफरेट होगा या नहीं होगा ये डिसाइड करता है tumor suppressor gene, इसलिए इसे जीन का गार्जियन भी बोलते हैं। ठीक है, गार्जियन लोग ही बड़े-बड़े डिसीजन लेते हैं हमारे घर में, है ना। तो उसी तरीके से यहाँ पे ये जीन के गार्जियन है जो कि डिसाइड करते हैं कि सेल में डिवीज़न होना है या नहीं होना है, तभी तो ये ट्यूमर को सप्रेस कर पाएंगे, है ना। अगर ये फैसले नहीं लेंगे कि अब डिवीज़न नहीं होना है, ठीक है, सेल का अब डिवीज़न नहीं होना है, तभी तो सेल में ट्यूमर बनने से उसे रोका जा सकता है। ठीक है, तो tumor suppressor gene को Anti Oncogene भी बोलते हैं। तो बेसिकली ये करते क्या हैं, ये Cell Division को, सेल के डिवीज़न को ये रोकते हैं। ठीक है, लेकिन एपोप्टोसिस जो सेल डेथ होती है, मतलब ये डिवीजन को पहले यहाँ क्या करते हैं, डिवीजन को रोकते हैं, ठीक है, और सेल एपोप्टोसिस यानी कि program cell death, cell apoptosis को प्रमोट करते हैं, मतलब सेल डेथ को प्रमोट करते हैं और Cell Division प्रोलिफरेशन को ये डिक्रीज करते हैं। तो ये क्या करते हैं, मेनली सेल डेथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, सेल में डिवीजन नहीं होने देना चाहते हैं, तभी तो इसे हमें tumor suppressor gene कहते हैं। क्योंकि ट्यूमर्स क्या होते हैं हम ऑलरेडी बता चुके हैं ना, क्लस्टर ऑफ सेल्स, मतलब एक जगह पे ढेर सारे अनऑर्गेनाइज्ड वे में जो कि बिल्कुल सिर्फ Cell Division के लिए बिल्कुल रेडी है, सिर्फ और सिर्फ डिवीज़न कर रहे हैं ना, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो है अनऑर्गेनाइज वे में सिर्फ सेल जो है वो डिवाइड कर रही है और आगे बस करती ही जा रही है। तो ये ट्यूमर का फॉर्मेशन हो जा रहा है ना, तो इस ट्यूमर को रोकने के लिए हमारे सेल में mechanism है जो कि जीन उसको कंट्रोल करता है, जो कि है हमारा tumor suppressor gene. ये मेक श्योर करता है कि सेल में कहीं भी अनऑर्गेनाइज वे में डिवीज़न ना हो, सब कुछ रूल्स के अकॉर्डिंग चले, कोई भी गड़बड़ी ना हो। अगर कोई गड़बड़ी आ रही है, अगर कोई डीएनए डैमेज हो रहा है तो उसको या तो रिपेयर कर दिया जाए, अगर रिपेयर नहीं हो रहा है तो फिर लास्ट ऑप्शन बचता है कि इसको किल कर दिया जाए। तो ये जो डिसीजन है ना, ये लेता है हमारा tumor suppressor gene. आ रही है बात समझ में? tumor suppressor gene की एक और बहुत ही अच्छी क्वालिटी है जो कि है Gatekeeper और caretaker. अब ये दोनों क्वालिटीज़ क्या बला है भाई? तो ऐसा है कि Gatekeeper क्या काम करते हैं, दरवाजे पे खड़े रहते हैं, किसको आने देना है और किसको वहीं रोक देना है, ये Gatekeeper का काम है। भाई अच्छा इंसान है तो उसको हम आने देंगे, दरवाज़ा ओपन है, welcome है। लेकिन कोई अनवांटेड पर्सन है उसको हमें अंदर नहीं आने देना है तो हम डायरेक्टली दरवाज़ा बंद कर देते हैं कि भाई आप अंदर अलाउड नहीं है। सेम यही काम करता है tumor suppressor gene, जिस क्वालिटी को हम Gatekeeper कहते हैं। अब ये क्या करते हैं, ये डायरेक्टली डायरेक्टली ये डिसाइड करते हैं कि जो सेल है ना वो काम की नहीं है, वो डैमेज हो चुकी है, उसका अब कुछ नहीं हो सकता है, तो वो सेल को आ, किल करेगा, है ना, सेल डेथ को प्रमोट करता है, सेल डेथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो उस क्वालिटी को कहते हैं क्या, Gatekeeper.
Directly promote cell death and inhibit cell growth.
ये सीधे सीधे डिसाइड कर लेता है, ठीक है। अब caretaker का क्या वो फंक्शन है? caretaker क्या है कि भाई वो ऐसा डायरेक्टली रूड पर्सन नहीं है, जिसको आना है सबको welcome है, लेकिन वो नज़र रखता है कि कहाँ पे डिस्टर्बेंस पैदा हो रही है। तो caretaker का काम क्या है, साइलेंटली इनडायरेक्टली तरीके से जेनेटिक स्टेबिलिटी को देखना, ऑब्जर्व करना। अगर कहीं पे भी कोई भी डीएनए डैमेज उसको रिकॉग्नाइज हो रहा है, उसको पहचान में आ रहा है, वो तुरंत ही एक्टिव हो जाएगा और उस पार्ट को रिकॉग्नाइज करके उसको भाई रिपेयर mechanism को ऑन करवाएगा और फिर उस डैमेज को रिपेयर करके वापस से प्रोसीजर को, जो साइकिल्स है उसको स्टार्ट करेगा। आ रही है बात समझ में? तो ये ट्रिगर करता है डीएनए रिपेयर को, ठीक है। ये इनडायरेक्टली जेनेटिक स्टेबिलिटी को मेंटेन करता है और ये डायरेक्टली ये डायरेक्टली सेल डेथ को प्रमोट करता है और सेल ग्रोथ को रोकता है। ये क्वालिटीज है, ये उसके फंक्शन है tumor suppressor gene का कि कैसे वो वर्क करता है। tumor suppressor gene जो है उसके बहुत सारे एग्जाम्पल है। मेनली हम जो पढ़ेंगे वो p53 को पढ़ेंगे। ये सबसे ज़्यादा स्टडी किया हुआ tumor suppressor gene है और इसका बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल है Cell Cycle में, इसलिए मैं उसको लेके और उसको अच्छे से समझाऊंगी उसका क्या रोल है Cell Cycle में। बहुत ही इंपॉर्टेंट जीन है ये, ठीक है। तो ये जो जीन है इसका नाम p53 इसलिए है कि P रिप्रेजेंट करता है प्रोटीन और 53 मॉलिक्यूलर वेट है, ठीक है, 53 किलो डाल्टन मॉलिक्यूलर वेट को रिप्रेजेंट करता है, तो इसलिए इस जीन को हम p53 कहेंगे, ठीक है। तो अब हम थोड़ा देखते हैं Cell Cycle, ठीक है। तो ये जो फेजेस हैं ये हम ऑलरेडी Cell Cycle वाले वीडियो में आपको बहुत ही अच्छे तरीके से हम बता चुके हैं। जिन्होंने भी ये कॉन्सेप्ट जिन्हें नहीं पता है तो वो जाके वीडियो देख सकते हैं, वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, तो वहाँ जाके ज़रूर एक बार देख लीजिएगा ताकि Cell Cycle का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाए। बहुत ही इंटरेस्टिंग और सिंपल वे में मैंने एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम चलते हैं। ये हमारे Cell Cycle के फेजेस हैं M, G one, S and G two, और ये है उसके चेक पॉइंट्स। ये चेक पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि ये डिसाइड करते हैं कि आगे के फेज में हमको एंटर करना है या नहीं करना है। तो बस यहीं पे काम आता है हमारा tumor suppressor gene, ठीक है, जो ये डिसाइड करता है कि अगले फेज में हमें जाना है कि नहीं जाना है, ठीक है। तो क्या होता है कि अगर कोई डैमेज, Cell Cycle तो चल ही रही है कंटिन्यू, अगर कोई डैमेज रिकॉग्नाइज हो रहा है तो जो Cell Cycle है वहाँ पे माइटोजेनिक सिग्नल जो है ना वो एक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए ये सेल है, ठीक है, इसमें कुछ यहाँ पे कुछ डैमेज जो है पार्ट रिकॉग्नाइज हुआ है तो यहाँ पे जो सिग्नल्स हैं वो एक्टिव हो जाएंगे, ठीक है, माइटोजेनिक जो सिग्नल्स हैं वो एक्टिव हो जाएंगे। अब उससे क्या होगा कि यहाँ पे p53 का प्रोडक्शन रेट बढ़ जाएगा। अब ये जो p53 है जो सेल का जो जीन्स का गार्जियन है, tumor suppressor gene है, वो देखेगा कि क्या ये जो डैमेज है वो पहली कंडीशन ये है क्या उसको हम रिपेयर कर सकते हैं। तो डीएनए डैमेज रिपेयर जो mechanism है, जिसमें हमने सॉस रिपेयर देखा है, मिसमैच रिपेयर देखा है, न्यूक्लियर एक्सिशन रिपेयर देखा है, बेस एक्सिशन रिपेयर हमने देखा है, बहुत सारे आ, हमने देखे हैं ना DNA repair mechanism. Already video available है चैनल पे, अगर जिन्हें नहीं पता है कि ये क्या होता है तो आप वीडियो देख के हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वो mechanism जो है उसको एक्टिव करेगा, जिससे ये ट्रिगर करेगा डीएनए रिपेयर सिस्टम को कि भाई अब तुम्हारी ज़रूरत है, कुछ डैमेज पोर्शन हमें रिकॉग्नाइज हुआ है जिसको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। अगर वो ठीक नहीं हुआ तो Cell Division के थ्रू दूसरी सेल्स में भी, डॉटर सेल्स में भी पहुंच जाएगा, जिससे कि बहुत बड़ा डैमेज कॉज हो सकता है, जो कि cancer कॉज भी कर सकता है। तो यहाँ पे ये चीज़ होगी कि भाई अगर रिपेयर किया जा सकता है तो तुरंत ही यहाँ पे Cell Cycle को रोक दिया जाए। इसी फेज़ में यहाँ पे Cell Cycle को रोक दिया जाएगा, पहले डैमेज को रिपेयर किया जाएगा और वापस से स्टार्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है tumor suppressor gene के वर्किंग का, ठीक है, कि क्या होता है और कैसे ये प्रोसीजर चलती है। तो ये तो हुई पहली कंडीशन। सेकेंड कंडीशन हो रही है कि भाई जो डैमेज है वो बहुत ज़्यादा हो गया है, अब उसको रिपेयर करना पॉसिबल नहीं है। तो अब यहाँ पे इसको अब ये कड़ा फैसला लेना पड़ता है कि भाई जो गड़बड़ी हुई है उसको अब सुधारा नहीं जा सकता है, अब फाइनली उसको हटाना ही एकमात्र रास्ता है, इस सेल को अब किल कर दिया जाए। तो यहाँ पे अब एपोप्टोसिस की प्रोसीजर स्टार्ट होगी, ठीक है, जो कि प्रोग्राम सेल डेथ की प्रोसीजर है। उसके लिए भी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी जिसमें आप पूरा प्रोसीजर पढ़ेंगे कि कैसे सेल डेथ होती है, जिसे हम प्रोग्राम्ड सेल डेथ बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सेकेंड चीज़ होगी सेल का एपोप्टोसिस यानी सेल डेथ। समझ में आ रही है बात? तो ये है basic concept tumor suppressor gene के वर्किंग का। तो यहाँ जो आप एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन देख रहे हो, ये एक समराइज वे में मैं आपको बता रही हूँ कि tumor suppressor gene जो है p53, उसका जो रोल क्या है, है ना, ये कैसे वर्क करता है नॉर्मल सेल में और ये कैसे वर्क करता है डैमेज्ड सेल में, ठीक है। तो उसको आपको कंफ्यूजन ना हो, बहुत ही सिंपल और समराइज वे में मैं आपको ये एक्सप्लेन करने वाली हूँ। बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। मैंने बहुत मतलब सिंपल वे में आपके सामने ये टेबल बनाई है, ठीक है। तो I hope आपको क्लियर रहेगा और आज के बाद कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा tumor suppressor gene के वर्किंग को लेके, ठीक है।
जब नॉर्मल सेल है तो भी दो कंडीशंस होती हैं और जब सेल में डैमेज हुआ रहता है तो भी दो कंडीशंस होती हैं।
सबसे पहले आप ध्यान दीजिएगा नॉर्मल सेल में, ठीक है। नॉर्मल सेल में सबसे पहले हम देखते हैं कि सेल को हॉल्ट कैसे करता है tumor suppressor gene. मतलब कि जब डैमेज मिल रहा है तो कुछ देर के लिए, हमने बताया था ना जब हमने अभी साइकिल पढ़ा था तो हमने बताया था ना, कुछ देर के लिए सेल को वो हॉल्ट कर लेता है जीवन फेज में, उसको कुछ समय के लिए रोक देता है ताकि डैमेज को रिपेयर किया जा सके, डैमेज रिपेयर सिस्टम को एक्टिव करके और वो अपना काम करे। तब तक सेल की साइकिल को रोक दिया जाता है, कोई डिवीजन नहीं होगा, सिर्फ थोड़ी देर के लिए उसको वहीं पे रोक दिया जाता है ताकि डैमेज को रिपेयर कर दिया जा सके और वापस से Cell Cycle की जो प्रोसेस है ना वो स्टार्ट हो सके। आ रही है बात समझ में, क्लियर हो रहा है? कोई डैमेज पाया गया, ठीक है, तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है कि सेल को अरेस्ट कर दिया जा रहा है कि भाई रुक जाइए, यहाँ पे डैमेज है, इसको पहले हम ठीक करेंगे फिर आगे की प्रोसीजर स्टार्ट होगी। तो यहाँ पे ये Cell Cycle को रोक दिया जाता है, फिर यहाँ पे डैमेज को रिपेयर किया जाएगा, कोई जो डैमेज रिपेयर सिस्टम है इसको एक्टिव किया जाएगा, फिर ये आके इसको रिपेयर करेगा। रिपेयर होने के बाद वापस से ये यहाँ से अरेस्टिंग जो प्रोसेस है, यहाँ पे जो रोका गया है, हॉल्ट किया गया है सेल को, ये यहाँ से खुल जाएगा रास्ता, वापस से Cell Cycle जो है वो स्टार्ट हो जाएगी हो जाएगी। आ रही है बात समझ में? ये है छोटा सा कॉन्सेप्ट वर्किंग किसका, p53 का, नॉर्मल सेल में, नॉर्मल कंडीशन में, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या होता है, जो p53 है, आप ये बहुत सारे ट्रांसक्रिप्शनल जो जीन है उसको रेगुलेट करता है। रेगुलेट क्या करता है कि कब उसको डिवीजन करने के लिए एक्टिव करना है, कब नहीं करना है, इसको वो देखता है बहुत ध्यान से। तो ये रेगुलेट करता है बहुत सारे ट्रांसक्रिप्शनल जीन को। उसमें से एक है डब्ल्यू ए एफ जीन, ठीक है। तो ये इसको रेगुलेट करता है। ये क्या करता है, डब्ल्यू ए एफ जो जीन है इसके प्रमोटर साइट पे जाके अटैच होता है और अटैच होने से क्या बनता है, पी ट्वेंटी वन कहलाता है, ठीक है। तो पी ट्वेंटी वन के बनने के बाद ये भी एक tumor suppressor gene ही है। तो पी ट्वेंटी वन के बनने के बाद क्या होता है कि ये जो पी ट्वेंटी वन जीन है ये ब्लॉक करता है सी डी के फोर और सी डी के सिक्स कॉम्प्लेक्स को ब्लॉक कर देता है। अब इससे क्या होगा कि सेल जहाँ पे है उसी फेज में वो रुक जाती है। तो मतलब जी वन फेज में, अभी जो हमने साइकिल बताई थी ना, उसके जी वन फेज में जो चेक पॉइंट है वहाँ पे वो Cell Cycle वहीं के वहीं रुक जाती है, ठीक है। तो रुक जाने के बाद क्या होता है कि वापस से जो डीएनए डैमेज हमने बताया था, डीएनए डैमेज रिपेयर करने की जो mechanism है वो वहाँ से स्टार्ट होगी और सेल जो हॉल्ट है वो वहाँ पे थोड़ी देर के लिए, मतलब हॉल्ट का मतलब क्या होता है, थोड़ी देर के लिए वहाँ पे रुकना। तो सेल अभी वहाँ पे रुका हुआ है डैमेज के ठीक होने के लिए। जैसे ही डैमेज ठीक होगा वापस से जो Cell Cycle की प्रोसेस है ना वो स्टार्ट हो जाएगी, Cell Cycle यहाँ पे अरेस्ट हो जाएगी डैमेज को रिपेयर करने तक। तो ये चीज़ आपको क्लियर हुई, सेल हॉल्ट हुआ नॉर्मल कंडीशन पे। अब हम देख रहे हैं कि सेल तो हॉल्ट हो गया है और डैमेज भी रिपेयर हो गया है, लेकिन जो रेगुलेटर जीन है उसको अब वहाँ से अपनी जगह छोड़नी होगी। तो उसके लिए क्या होगा कि p53 का रेगुलेशन होगा, मतलब उसका डिग्रेडेशन होगा, ठीक है। रेगुलेशन मतलब कंट्रोल होता है, लेकिन यहाँ पे एक्चुअल जो प्रोसीजर हो रही है वो ये हो रही है कि p53 को अपनी जगह से हटाना है, उसको डिग्रेडेट करना है। तो उसके लिए क्या प्रोसीजर है? तो जो p53 gene जो है वो बहुत ही अनस्टेबल जीन है, क्योंकि उसका काम ही वैसा है, कभी उसको एक्टिव करना है, कभी अपने आप को ख़त्म नहीं करेगा, तो Cell Cycle शुरू कैसे होगी, इसका काम ही वैसा है, इसलिए ये अनस्टेबल जीन है। ये क्या होता है कि अब सेल अरेस्ट हो चुकी है यहाँ तक, है ना, अब डैमेज रिपेयर हो गया है, अब उसको वहाँ से हटना है और Cell Cycle की प्रोसीजर को वापस से स्टार्ट करना है। तो क्या होगा, p53 जो है वो M D M two gene के साथ कॉम्प्लेक्स बनाएगा। P53 M D M two gene complex बनेगा, कॉम्प्लेक्स बनाएगा, और इसके बाद यूबिक्यूटिन मीडिएटेड पाथवे जो p53 है उसका डिग्रेडेशन होगा, ठीक है, ये डिग्रेडेट हो जाएगा, टूट जाएगा, है ना। p53 का डिग्रेडेशन हो गया तो अब तो रास्ता क्लियर हो गया है। अब मतलब कि वापस से जो Cell Cycle की प्रोसीजर है ना वो स्टार्ट हो जाएगी, कंटिन्यूटी में आ जाएगी अपनी। आ रही है बात समझ में कि यहाँ तक हमने इसको अरेस्ट किया Cell Cycle को, जीवन फेज में डैमेज को रिपेयर किया गया, जो भी प्रॉब्लम थी उसको सॉल्व कर दिया गया। अब वापस से अब p53 को वहां से हटाना है तो M D M two gene के साथ उसका कॉम्प्लेक्स बनेगा, यूबिक्यूटिन मीडिएटेड पाथवे के द्वारा p53 का डिग्रेडेशन होगा। तो अब रास्ता हो गया है क्लियर, वापस से जो Cell Cycle है वो रीस्टार्ट हो जाएगी। हो रही है क्लियर चीज। अब ये तो बात हुई नॉर्मल सेल की, अब हम डैमेज डीएनए के बारे में देख रहे हैं। यहाँ पे भी दो कंडीशन है, सेल का अरेस्ट होना और दूसरा नियोप्लास्टिक सेल्स का बनना, मतलब कि cancer सेल्स का बनना। इस कंडीशन में क्या होगा कि जो p53 है वो ऑलरेडी है ही सेल में, ठीक है, M D M two genes भी ऑलरेडी है और फॉस्फेट भी ऑलरेडी है। तो अब इसको करना ये है कि p53 को M D M two gene के साथ कॉम्प्लेक्स नहीं बनाना है, तो यहाँ पे क्या होगा, p53 प्लस फॉस्फेट का कॉम्प्लेक्स बनेगा, ठीक है, फॉस्फेट इसके साथ ऐड होगा, जिससे क्या होगा कि p53 का डिग्रेडेशन नहीं होगा। यहाँ पे हमने देखा था कि M D M two gene के साथ जब p53 अटैच हो रहा है तो इसका डिग्रेडेशन हो रहा है, तो यहाँ पे इसके लिए उसके साथ नहीं ऐड होना है, तो उसके लिए क्या रास्ता है कि फॉस्फेट p53 के साथ ऐड हो, तो यहाँ पे अब डिग्रेडेशन तो नहीं होगा, डिग्रेडेशन नहीं होगा तो क्या होगा, p53 का लेवल जो है वो अब इंक्रीज हो जाएगा, है ना, इसका लेवल क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो अब इंक्रीज होने से क्या होगा, वापस से फर्स्ट वाली प्रोसीजर कि यहाँ पे P21 बनेगा और P21 फिर सा-, वो साइक्लिन डी, अ, सी डी के फोर और साइक्लिक डी सी डी के सिक्स के साथ कॉम्प्लेक्स बनाएगा और वापस से सेल अरेस्टिंग की जो प्रोसीजर है वो चालू रहेगी। मतलब इस कंडीशन में सेल को रिपेयर किया जा सकता है। डिफरेंस समझ में आया? यहाँ पे डैमेज है लेकिन यहाँ पे क्या हो गया है कि सेल में वो डैमेज को रिपेयर करने के लिए रास्ता है, ठीक है। यहाँ पे p53 डिग्रेडेट नहीं हो रहा है, ठीक है, तो जिसकी वजह से सेल जो है उसको वापस से रिपेयर किया जा सकता है। सेम प्रोसीजर यहाँ से अपना P21 के बाद वापस से ना ये वाली प्रोसीजर देख लीजिए आप, ठीक है। फिर से ये कॉम्प्लेक्स बनेगा, सेल साइकिल अरेस्ट हो जाएगी, फिर वहाँ पे डैमेज को रिपेयर किया जाएगा और फिर साइकिल को रीस्टार्ट कर दिया जाएगा। आ रही है बात समझ में? यहाँ से यहाँ तक आपको फिर से वही प्रोसीजर स्टार्ट होगी, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब हम देख रहे हैं कि जब डैमेज रिपेयर नहीं हो पा रहा है तो उस कंडीशन में क्या हो रहा है। डैमेज्ड डीएनए है, डैमेज डीएनए है, तो सबसे पहले तो p53 को एक्टिव होना था, लेकिन यहाँ पे जो p53 है वो है इनएक्टिव, इनएक्टिव, इनएक्टिव p53 है। क्यों? Because of mutation. Mutation की वजह से p53 जो है वो इनएक्टिव हो चुका है, तो अब जो इसकी वर्किंग है वो लॉस हो चुकी है, वो काम नहीं कर पा रहा है। Loss of p53, loss of tumor suppressor gene function, ठीक है। यहाँ पे p53 के फंक्शन का लॉस हो गया है, जो उसको करना चाहिए था वो नहीं कर रहा है बिकॉज ऑफ म्यूटेशन। म्यूटेशन की वजह से या फिर होमोजाइगस या हेट्रोजाइगस लॉस की वजह से, अ, p53 का वर्किंग, अ, लॉस हो जाता है और इसकी वजह से होने वाले cancer जो हैं वो एमसी ब्रेस्ट cancer, लिवर का cancer, इस टाइप के cancer को ये लीड करता है, ठीक है। p53 इतना इंपॉर्टेंट, अ, जीन है। अब p53 अपना रोल प्ले नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि सेल साइकिल अरेस्ट नहीं हो पाएगी, नो सेल साइकिल अरेस्ट, जिसकी वजह से क्या होगा, सेल साइकिल कंटिन्यू होता रहेगा, है ना, कंटिन्यू।
Continue cell cycle. तो अब डैमेज को लेके Cell Cycle चालू हो गया है, मतलब कि अब जो नई सेल्स जो बन रही हैं उसमें भी वो डैमेज जो है वो ट्रांसफ़र हो रहा है, जिससे कि क्या होगा, लीड होगा cancer सेल, है ना। Cell can become cancerous, cancerous. समझ में आ रही है बात कि जो डैमेज डीएनए था वो ट्रांसफ़र हो रहा है अब अगली जनरेशन में भी। क्यों? क्योंकि p53 अपना काम नहीं कर रहा है। जो गार्जियन ऑफ सेल था, जो गार्जियन ऑफ जीन था, वो अब काम नहीं कर रहा है, क्योंकि वो खुद भी म्यूटेंट हो चुका है, है ना, उसमें खुद में भी प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं। तो जिसकी वजह से जो Cell Cycle है वो हॉल्ट नहीं हो पा रही, अरेस्ट नहीं हो पा रही है, जिससे Cell Cycle कंटिन्यूटी में है। तो जो डैमेज पोर्शन है वो आगे की जनरेशन में भी ट्रांसफ़र हो रहा है, जो कि लीड करेगा cancer को। आ रही है बात समझ में? आई होप आपको ये क्लासिफिकेशन बहुत इजीली समझ में आएगा। मैंने बहुत ही शॉर्ट वे में आपको समझाने की कोशिश की है। अगर कहीं पे भी कोई कंफ्यूजन हो, कोई चीज़ समझ में नहीं आई हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करिए। और वीडियो अगर हेल्पफुल लगे, पसंद आए, सिंपल लगे, तो प्लीज़ इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए, साथ ही रेड बटन पर क्लिक करके उसको ग्रे करिए और बेल आइकन भी बना होगा जिस पर क्लिक करने से जब भी हम नए वीडियो डालेंगे तो उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे, जिससे कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी। Thank you so much for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।